अब नमस्ते हम लोग किसके प्लॉट में है यह एक बार आप पूरा गाउं का नाम बताएंगे उनका अभी हम लोग पहले आपकी फिल्ड पे थे आपका एक बार और नाम बताएंगे गिरिश दगा पाटिल अभी आपके यहां पर जो फिल्ड हमने देखी थी वह छे बाई प अच में 100% 37 इसमें हम लोग देख रहे हैं 70-30 इसी को बोलते हैं सिंपल साय किसी को अगर देखना भी हो तो बराबर पर वो नाली थोड़ा सा गड़ बड़े अभी आने वाले टाइम में उसको हम और कैसे चेंज कर सकते हो करेंगे तो 70-30 में यहां पर पोधा और एक पोध बना दिया है तो इसको न बनाते हुए केवल हमें यहां पर और यहां पर केवल इतनी सी नाली चाहिए बस बाकी तो पूरा का पूरा मिट्टी के लिए सपोर्ट में रहेगा यह होना चाहिए और यहां पर कच्रा जो भी हमारे खेत में यह निकलता है यह पूरा इसमें डल दल सकता है लोगों के मन में ऐसा डर है कि अगर इस समय में केला रहता है और इतनी गेप हो जाती है तो पोधा चतिस केले हैं उपर में चतिस चतिस केले हैं काफी हेवी है सभी मैं यहां के किसानों से भी अनुरोद करूंगा एक बार जरूर आए और यह देख कर जाएं कि कितना कितना कलीन केला है एकदम सुपर वाकई में मैंटेन हुआ है यह क्या केला है यह क्या डिस्टेंस जबर जबर जस्टेंस कर पर हुए इसहे नहीं दम मिलने वाली है अभी यहां पर देखो आप यह क्या वादा है यह सुपर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा पंजे हैं अब इसमें से हमें नो या दस रखना है लास्ट नो ही रखना है सबसे बेस्ट है इसमें भी केले की संक्या तो बहुत दिख रही है ऐसा लग रहा है कि इसमें तो और चालिस केले होंगे इसमें गिन सकते हैं क्या यह पूरा मोर पंख जिसा लग रहा है एकदम गिनते हैं इसे थोड़ा सा एक दो तीन चार पाच शे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा तेरा चवदा पंदरा सोला तो 32 के लिए उपर सबसे तो 32 के लिए अगर वहां है तो हम एक बार दूसरे नंबर वाला भी गिने दूसरा तो गिननी पाएंगे पीछे हैं यह गिनते हैं चोथे नंबर वाला है क्या लगता है अधर कंपणी में यह 20 के लिए कहां पर होते हैं उपर टॉप पे और यहां पर चोथे नंबर में कैले में लेंद केसी लग रही आपको लंबई उपर और नीचे में सरी का है करीब करीब तोड़ा बहुत माइनर डिफ्रेंस है बस मतलब बड़ा डिफ्रेंस नहीं है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया है आपने अभी तक बताए कि इस प्रे कितने कर दिया थे आपने फिल्ड में अभी करें नहीं यहां पर आप देखेंगे पूरा केला एकदम क्लीन है किसी तरह का कोई थ्रेप्स माइट्स वगेरा कुछ भी नहीं है पर मच्छर भी नहीं काट रहे हैं नहीं तो किसी भी उसमें बहुत मच्छर वगेरा भी बहुत परिसान करते हैं बहुत बहुत सुपर प्रीमियम प्रीमियम क्वालिटी है सारा नीचे तक का केले में गेब बहुत अच्छी है क्या वादा है यह थोड़ा सा क्लीनिंग की बहुत जरूरत है यह जरूर क्लीन कर लें यह अगर क्लीन हो जाएगा तो और बेस्ट रहेगा बहुत बहुत बढ़िया अच्छा है किसमें पंजे तोड़ना चालू है बराबर हर पंजा बहुत बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है इसमें इधर थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि कहीं कहीं पर ड्रिप हलका सा चोक है इसको जरूरत है कुछ क्लीनिंग की पानी चलने दो अब तो कोई दिक्कत नहीं ना हम बस बस चलने दो प्लेट चले बिल्कुल जलकल चलने दो आप गहंटा अगर चलता है इसमें भी तो अदिक्कत नहीं सब्सक्राइब कंoh बाको बहुत हirt मत यहां इंस्वाड गर देखें तो करीब-करीब यह तो लग रहा है इधर देखते हुए हर को फोदे में बंच निकल आ हर फोदे में बंच आगया है यह यह ना क्या कहेंगे भीया केसा लग रहा है आपको भी बढ़िया आज कितने प्लॉट विजिट करें होंगे करीब अच्छा है बेस्ट है एक बार मैं फिर से निवेदन करूंगा किसानों से कि अगर महारास्ट में साधा नंदुरबार बेल्ट में अगर कोई हो और देखना चाहें तो यहां पर आ सकते हैं बोरड बराबर बराबर करें